Hello friends, Roopam khana khazana में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज एक ऐसी मज़ेदार रेसिपी बनाते हैं कि जिसे एक बार नहीं बार बार खाने का मन कर जाए। खाने में टेस्टी भी हो और बनाने में आसान भी। तो इसलिए आज मैं संडे स्पेशल सिर्फ आलू और ब्रेड से बनने वाले स्नैक की रेसिपी लेकर आई हूँ। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इसे देखकर किस किस को बटाटा वड़ा की याद आ गई। पर रुकिए, ये बटाटा वड़ा की रेसिपी नहीं है, उससे भी कई ज़्यादा डिलीशियस और शानदार रेसिपी है। वो जानने के लिए बस आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना होगा। तो बिना किसी देरी के आज की इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, इस स्नैक को बनाने के लिए हमें सिर्फ दो ही इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है, आलू और ब्रेड। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही कुछ आलूओं को उबाल कर रख लिया था, उसके छिलकों को हटा लिया है। अब मैं इसे अच्छी तरीके से स्मैश कर रही हूँ। तो ये देखिए, आलू को मैंने अच्छी तरीके से स्मैश कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ धनिया। मैंने यहाँ पर साबुत धनिया लिया था, उसे अच्छे से कूट लिया है। अब डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और इसका अच्छा फ्लेवर आए उसके लिए अजवाइन। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पेस्ट। ये पेस्ट प्याज, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और हींग का है। इस पेस्ट को डालने के बाद आपको और ज़्यादा कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऊपर से ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ पुदीना और धनिया पत्ता। बस यहाँ पर हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स कंप्लीट होते हैं। और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि ब्रेड से बनाएंगे, तो इस रेसिपी को ट्विस्ट देने के लिए मैं इस ब्रेड को कुछ इस तरीके से क्रश करके ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पर छः से सात ब्रेड का यूज़ किया है, आप चाहे तो उससे ज़्यादा भी ले सकते हैं। इससे पहले भी मैंने अपने चैनल पर बहुत सी अमेजिंग रेसिपीज़ की वीडियो शेयर करी हुई है। आप प्लीज़ थोड़ा सा टाइम निकाल कर उन्हें भी वॉच ज़रूर कीजिएगा और अपना रिव्यू देना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये देखिए, सारे इंग्रेडिएंट्स कंप्लीट हो चुके हैं। अब मैं इसे हाथों की हेल्प से अच्छे तरीके से मिक्स कर रही हूँ। मैं इसका एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लूँगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ नीचे दिए गए लाइक के बटन को प्रेस करके मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप सभी के लिए ऐसी अमेजिंग रेसिपीज़ लाती रहती हूँ। ये स्नैक और भी ज़्यादा टेस्टी लगे इसलिए मैं लास्ट में इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच विनेगर। आप चाहे तो नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। इसे एक बार और मिक्स करूँगी और अब ये डो पूरी तरीके से तैयार है। तो ये देखिए, अब मैं इसके एकदम छोटे-छोटे कुछ इस तरीके से बॉल्स बना रही हूँ। आप चाहे तो इसका साइज़ अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और किसी भी शेप में बना सकते हैं। मैं यहाँ पर छोटी-छोटी बॉल्स बना रही हूँ ताकि ये देखने में भी अच्छी लगे और खाने में भी मज़ा आ जाए। जैसा कि आप सब देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर सारी बॉल्स को तैयार कर लिया है और ये देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टेप को देख लेते हैं। आलू की बॉल्स की कोटिंग करने के लिए मैं यहाँ पर एक बैटर तैयार कर रही हूँ, जिसके लिए मैंने लिया है दो बड़े चम्मच बेसन, आधा चम्मच बेकिंग सोडा, एक चम्मच नॉन फ्लेवर ऑयल, साथ ही साथ हल्का सा नमक। नमक हमें यहाँ पर कम ही डालना है क्योंकि हमने पहले से ही डो में ऐड कर रखा था। और अब बस इसमें पानी डालकर इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट होनी चाहिए, तभी आलू अच्छे से कोट हो पाएंगे। ये देखिए कितना परफेक्ट बैटर बनकर तैयार हुआ है। अब बस सिंपली हमें इन छोटी-छोटी बॉल्स को लेके इस बैटर में डिप करना है और बिल्कुल हल्के हाथों से आराम से इसे अच्छे से कोट कर लेना है। मैंने यहाँ पर पहले से ही ऑयल को लो फ्लेम पर गर्म करके रखा था। इसे हमें लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है, तभी अच्छे से क्रिस्पी हो पाएंगे। अब बस सभी बॉलों को ऐसे ही कोट करके कढ़ाई में डालते चलेंगे। इस टाइम पर आप फ्लेम को लो टू मीडियम रख सकते हैं और जैसा कि आप सब देख ही सकते हैं कि ये अब ऊपर फ्लोट कर रहे हैं। इसका मतलब ये एक तरफ से फ्राई हो चुके हैं। अब इसे ऐसे ही अलटते पलटते हर तरफ से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए इसका कलर भी काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। हमें इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस तीन से चार मिनट और ये अच्छी तरीके से क्रिस्पी हो जाएंगे। हमें इसे सिर्फ चार से पाँच मिनट ही फ्राई करना है। और ये देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इसका कलर भी चेंज हो चुका है। तो इसी टाइम पर मैं फ्लेम को कर दूंगी ऑफ और इसे निकाल लूँगी एक प्लेट में। देखने से ही पता चल रहा है कि ये कितने ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। तो मैं बाकी बचे हुए बॉल्स को भी फ्राई कर लेती हूँ, उसके बाद डायरेक्टली आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो रेडी है आज के हमारे क्रिस्पी और लाजवाब आलू और ब्रेड के मिनी बॉल्स। देखा आपने कितना इजी था इन्हें बनाना। देखने में जितने शानदार लग रहे हैं, खाने में उससे भी कई ज़्यादा टेस्टी हैं। इन्हें एक बार ट्राई करना तो बनता है। मैं गारंटी देती हूँ जो भी इसे खाएंगे वो आपसे इसकी रेसिपी ज़रूर पूछ के जाएंगे और ये आपके बच्चों को भी बहुत ही पसंद आने वाला है। I hope मेरी आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर से मिलेंगे ऐसी एक अनोखी रेसिपी के साथ। और आपने मेरी वीडियो को पूरा एंड तक देखा उसके लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, bye bye.